संत kabir das की उलटवासियाँ। उलटवासी का अर्थ है जो उल्टा लगे परंतु अर्थ में उल्टा न हो। उलटवासी उल्टे के समान किंतु तथ्य में सीधा। आइए सुनते हैं Kabir Ki उलटवासियाँ।
Avadhu Vo Tattu Raval Raata, Avadhu Vo Tattu Raval Raata, नाचे बाजन बाज बराता, नाचे बाजन बाज बराता, मोर के माथे दुल्हा दीना, मोर के माथे दुल्हा दीना, अकथ जोरी कहाता, Avadhu Vo Tattu Raval Raata, Avadhu Vo Tattu Raval Raata. मंडये के चारन समधि दिन्हा, मंडये के चारन समधि दिन्हा, पुत्र ब्याहिल माता, पुत्र ब्याहिल माता, दुल्हन लीपी चौक बैठारी, दुल्हन लीपी चौक बैठारी, निर्भय पद पर काशा, Avadhu Vo Tattu Raval Raata, Avadhu Vo Tattu Raval Raata. भाते उलटी बराती ही खायो, भली बनी कुशलाता, भाते उलटी बराती ही खायो, भली बनी कुशलाता, पाणी ग्रहण भयो भव मंडन, पाणी ग्रहण भयो भव मंडन, सुषमन सुरति समानी। कहीं कबीर सुनो हो संतो, कहीं कबीर सुनो हो संतो, बूझो पंडित ज्ञानी, बूझो पंडित ज्ञानी ज्ञानी, Avadhu Vo Tattu Raval Raata, Avadhu Vo Tattu Raval Raata.
इसका भावार्थ यह है कि हे अवधूतों, योगी लोग ज्योति तत्व में लीन होते हैं। यह ज्योति में लीनता एक मधुर विवाह है। विवाह के समय जब बारात पहुंचती है तब बाजे बजते हैं और बाराती नाचते हैं, परंतु इस विवाह में सब उल्टा है। यहाँ बाजे नाचते हैं और बाराती बजते हैं। यहाँ बाजे इंद्रियां हैं और बाराती तत्व प्रकृति है। जब योगी ध्यान में तन्मय होता है तब इंद्रियां कंपायमान हो जाती हैं। यही उनका नाचना है और तत्व प्रकृति बजने लगते हैं, अर्थात अनाहत नाद उठने लगता है। संसार में दुल्हा के सिर पर मोर अर्थात मुकुट पहनाया जाता है और विनोद के रूप में न कहने योग्य बातें जोड़ जोड़कर स्त्रियां गीत गाती हैं। यहाँ मोर के माथे पर ही दुल्हा को बैठा दिया गया है। मोर ध्यान में दिखती हुई ज्योति है और जीव सबका ज्ञाता होने से दुल्हा है। योगी जीव को अर्थात अपने आप को ज्योति में ही समर्पित कर देता है, अपने आप को ज्योति में चढ़ा देता है। यही मानो मोर दुल्हा और बैठा देना है। योगी ज्योति को अकथ एवं कहने में न आने वाली अनिवर्चनीय कहता है और उस ज्योति को ब्रह्म मानकर उसकी महिमा में अनेक बातें जोड़ जोड़ कर कहता है। जिस मंडप के नीचे विवाह होता है उसे सामान्य लोग माड़ो कहते हैं। उसमें पंडित एवं धार्मिक नेता बैठकर वर वधू द्वारा माड़ो का आचरण एवं व्यवहार कराता अर्थात विवाह संपन्न कराता है। परंतु यौगिक विवाह में मानव की रीत रस्म समधि कराता है। यहाँ समधि का अर्थ है जिनकी बुद्धि समता को प्राप्त है, ऐसे योगी गुरु। सम समता धी बुद्धि, समता बुद्धि को प्राप्त योगी ही यहाँ समधि है। वह यह यौगिक विवाह कराता है। योगी गुरु ही योगी साधक को मर्म बताकर उसे ज्योति ब्रह्म तक पहुंचाता है। संसार में भिन्न वंशजों में विवाह होता है। पुत्र माता से विवाह कर ले यह सोचा भी नहीं जा सकता, महापातक है। परंतु इस विवाह में यही हुआ। जीव ने माया माता से विवाह कर लिया। माता जन्म देती है, वैसे माया से निज स्वरूप से भिन्न दृश्य भास के मोह से जीव संसार में बारंबार जन्म लेता है। इस यौगिक विवाह में जीव का विवाह एवं संबंध माया से ही हो गया है। हठ योगी ज्योति शब्द आदि जो कुछ अपना प्राप्तव्य मानता है और जिसे वह ब्रह्म भी कहता है, वह भास दृश्य होने से माया ही है। पुत्र व्याहिल माता, यह हठ योगियों की मुख्य मानता पर ही व्यंग है।
लौकिक विवाह में चौका लीप कर उसमें दुल्हन बैठाई जाती है, परंतु इस विवाह में दुल्हन लीप कर चौका बैठाया गया है। यहाँ दुल्हन मनोवृत्ति है, उसे लीप कर अर्थात लय कर चतुष्ट अंतःकरण को बैठा दिया गया, स्थित कर दिया गया। मन को चित्त में, चित्त को बुद्धि में, बुद्धि को अहंकार में और अहंकार को ज्योति ब्रह्म में लीन कर दिया गया। योगी इसे निर्भय पद का प्रकाश मानता है। जब मनोवृत्ति तथा चातुष्ट अंतःकरण ज्योति ब्रह्म में लीन हो गए, तब मानो निर्भय पद का प्रकाश हो गया। लोक में बाराती भात को खाते हैं, परंतु इस विवाह में सब उल्टा है, तो इसमें भी उल्टा होना ही चाहिए। यहाँ भात ही बारात को खा गया। भात उपयोग की वस्तु है। यहाँ अंतःकरण भात है जो उपभोग की वस्तु है। अंतःकरण का ही तो जीवन में सर्वाधिक उपयोग होता है और यहाँ उपयोग ही उपभोग है, परंतु अंतःकरण रूप भात ने तत्व प्रकृति रूप बारातियों को खा लिया। तात्पर्य यह कि जब मनोवृत्ति तथा अंतःकरण ज्योत में लीन हुए, तब तत्व प्रकृति आदि सभी ज्योत में लीन हो गए। तब योगी जन कहने लगे कि जीव का भला हुआ, उसका कल्याण हुआ। योगी की सूरत जब सुषुम्ना में लय हुई, तब वह ब्रह्म ज्योति में लीन हुआ। यही मानो पाणी ग्रहण हुआ, अर्थात यही उसका ब्रह्म ज्योति के साथ विवाह होना है। परंतु साहेब कहते हैं कि यह भव मंडन ही हुआ, अर्थात सांसारिक श्रृंगार या संसार की ही सिद्धि हुई, क्योंकि इस प्रक्रिया में जीव अपने स्वरूप में न स्थित होकर विजाति जड़ भास अभ्यास में ही लीन हुआ। ज्योति अनाहत नाद आदि सब जड़ भास हैं, उनको अपना लक्ष्य मानना सांसारिक वासना की ही सिद्धि करना है। सदगुरु कबीर कहते हैं कि हे संतो, तुम इसे सुनो और हे पंडित ज्ञानियों, तुम इसे समझने का प्रयत्न करो।